क्या nitish kumar कर पाएंगे बहुमत परीक्षण या Tejasvi yadav कर देंगे खेल? JDU की मीटिंग से चार विधायक गायब, BJP के विधायक गया के रिसोर्ट में ठहराए गए। राजद के विधायक Tejasvi yadav के आवास पर दो दिनों से नजरबंद है। राजद विधायक चेस, क्रिकेट, फुटबॉल खेल रहे हैं। न छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं, गाना गा रहे हैं। इन सब के बीच नेशनल मीडिया के बड़े-बड़े एंकर राजनेताओं से बात करने की कोशिश में लगकर सूत्रों के हवाले से खबर दे रहे हैं। कभी कह रहे हैं कि JDU के चार विधायकों का फोन बंद है, तो कभी Jeetanram manjhi का फोन ऑफ है। इस बीच एक खबर आई कि हल्द्वानी में हुई हिंसा में बिहार के आरा से नौकरी की तलाश में गए एक युवक की मौत हो गई। उसके सिर पर कई गोलियां मारी गई। जिस मां को नौकरी की खुशखबरी देने के लिए फोन करना था, उस मां को पुलिस ने यह जानकारी दी कि उनके घर का चिराग अब इस दुनिया में नहीं रहा। देश विदेश में होने वाले दुर्घटनाओं में मरने वाले बिहार के ही होते हैं, चाहे वो दिल्ली में कंस्ट्रक्शन साइट में दुर्घटना हो या किसी अन्य राज्य के फैक्ट्री में आग लगना। बिहार से दिल्ली जाने वाली बस का एक्सीडेंट हो, उसमें मरने वाले बिहारी ही होते हैं। और इस तरह की जानकारी के लिए आपको बस माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी के फेसबुक वॉल पर जाना होगा। वहां उनके संवेदना स्वरूप बिहारियों की मौत की सूचना आपको बिहारी होने पर दुत्कारेगी। पर सत्ता के इन चिमोकनों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इनके लिए किसी की जान की कीमत शतरंज में मरे इनके प्यादे से भी कम की होती है, वही शतरंज जो आज ये बैठकर खेल रहे हैं। पिछले लगभग एक महीने से चौदह करोड़ बिहारी भगवान भरोसे हैं। आए दिन किसी को गोली मार देना जैसे चोर सिपाही के खेल में गोली मार देना प्रतीत होता है। पर सत्ता के सुख के लिए ये नेता जो इन्हीं चौदह करोड़ बिहारियों पर निर्भर हैं, वोट मिलने के बाद उनकी कोई चिंता नहीं करते। वोट मिलने के बाद भी संविधान का मजाक उड़ाने वाले इन नेताओं से ये तो पूछना ही होगा कि आखिर ये सब जो हो रहा है वो किसके दिए टैक्स के पैसों से हो रहा है। इतना बड़ा मानव संपदा होने के बावजूद हम बाहर के राज्यों और देशों में दुर्घटनाओं में मारे जाते हैं, पर हमारे वोट पाकर सबसे ऊंची गद्दी पर बैठने वाले इन नेताओं को क्रिकेट, चेस और पर्यटन के मौके का लुत्फ उठाना होता है। अगर मेरी बातों से किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो पहुंचनी चाहिए, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं ऐसे भी अब इन राजनेताओं की दोगली बातों पर भरोसा नहीं करता। जो बात तो करते हैं बिहार के विकास की, पर असलियत में इनका सारा ध्येय होता है स्वयं और स्वजनों का विकास। आज विधानसभा में बहुमत परीक्षण है, कुछ घंटों में यह खत्म हो जाएगा।
जिसके लिए पिछले एक महीने से सभी राजनेता अपनी जिम्मेदारियों को छोड़कर लगे हुए हैं। उसके बाद आएगा लोकसभा चुनाव और फिर ये सभी एक बार फिर जनता के सामने हाथ फैलाएंगे और वोट मांगेंगे और हम भी जाति धर्म के नाम पर अपने जाति धर्म वालों को वोट डालेंगे। उसके बाद ये नेता खेलेंगे हमारे साथ आंख मिचोली और हम करते रहेंगे इनके धप्पे का इंतजार और मुख्यमंत्री या कोई और संवेदनशील राजनेता, मंत्री, सांसद, विधायक के संवेदना संदेशों में अपने नाम का भी इंतजार करेंगे। जय हिंद, जय बिहार।